Hello दोस्तों, आप में से कई लोगों का ये सवाल रहता है कि क्या हम coindcx के अंदर पेटीएम से डिपॉजिट कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने तो वहां पर क्लियरली लिख रखा है कि यूपीआई रिलेटेड किसी भी ऐप से आप डिपॉजिट यहां पर नहीं कर सकते। तो क्या हम ट्राई भी अगर करके देखना चाहें तो आपके बिहाफ पे अगर मैं ट्राई कर लूं तो कैसा रहेगा पेटीएम से coindcx के अंदर डिपॉजिट करके। तो देखो मेरे यहां पर बैलेंस है तीन सौ उनचास रुपये, साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास है। तो हम एक और छोटा सा टेस्ट कर ले रहे हैं लगे हाथ, विड्रॉल का टेस्ट जो होता है, क्योंकि कई लोगों को लग रहा है कि विड्रॉल हो सकता है ब्लॉक कर दिए हैं या कुछ दिक्कत चल रही है, तो उसका भी हमें यहाँ पर जवाब जो है मिल जाएगा। हम यहाँ पे इसको करके देख ले रहे हैं। तीन सौ उनचास रुपये का कंटिन्यू विड्रॉल, ओटीपी आएगा मेरे फ़ोन नंबर पे। देखो मैंने यहाँ पर विड्रॉल की रिक्वेस्ट भेज दी है। अगर विड्रॉल सही से काम कर रहे होंगे तो थोड़ी देर में मैसेज आ जाएगा मेरे पास कि मेरी जो है विड्रॉल सक्सेसफुली हो चुकी है। ये रिक्वेस्ट है इनकी, जो भी ओटीपी आना था वो आ गया। अब हम ऐड फंड का प्रोसेस चालू कर देते हैं। देखो ऐड फंड यहाँ पर लिख के आ रहा है, एक सेकेंड। देखो मिनिमम पाँच सौ रुपये हम कर सकते हैं, तो हम यहाँ पर पाँच सौ ही डालेंगे और सेलेक्ट पेमेंट। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नेट बैंकिंग का ऑप्शन लिखा हुआ है, आईएमपीएस या एनईएफटी। ठीक है, ये देखिए मैसेज आ चुका है मेरे पास कि जो है तीन सौ पचास रुपये क्रेडिट हो चुके हैं, मेरे पास बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो चुके हैं। इसका मतलब यहाँ पर जो है पूरी तरह से विड्रॉल काम कर रहा है सक्सेसफुली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आ रही है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। विड्रॉल का तो हमें टेस्ट पता ही चलेगा कि विड्रॉल सक्सेसफुली काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम पेटीएम से डिपॉजिट करने की ट्राई करते हैं। यहाँ पर ये देखो इन लोगों ने यहाँ लिख रखा है UPI apps are not supported for this payment mode. ठीक है, यूपीआई ऐप ही है पेटीएम, तो यहाँ पर इसी सवाल का जवाब निकालते हैं, पेटीएम से डिपॉजिट करके देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो देखो पेटीएम पे जाता हूँ मैं यहाँ पे, और यहाँ पर टू बैंक अकाउंट आप देख सकते हैं, और एंटर बैंक अकाउंट डिटेल, यहाँ पर Equitas, Equitas small finance bank है, क्योंकि यहाँ पर हमें coindcx ने दे रखा है इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक। अब यहाँ पर अकाउंट नंबर है, अकाउंट नंबर इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ एक बार, और यहाँ पर अकाउंट नंबर कर देता हूँ पेस्ट। ठीक है, यही एक बार अकाउंट नंबर है, एक बार कंफर्म भी कर लेते हैं, यही है। आईएफएससी कोड कॉपी कर लेना है यहाँ से, आईएफएससी कोड कॉपी और यहाँ पे पेस्ट। यहाँ पता नहीं पेटीएम का क्या दिक्कत है, आईएफएससी कोड कॉपी पेस्ट नहीं करता, तो हमें खुद ही यहाँ पर आईएफएससी कोड डालना पड़ता है। तो एक बार मैं डाल दे रहा हूँ आईएफएससी कोड, प्रोसीड कर देना है यहाँ पर। और रिसीवर नेम, रिसीवर नेम में आपको बेनिफिशियरी नेम देना होता है, तो बेनिफिशियरी नेम मैं यहाँ से कॉपी करके डाल देता हूँ, यहाँ से कॉपी पेस्ट। फिर उसके बाद हमें यहाँ पर री एंटर अकाउंट नंबर मांग रहा है, तो यहाँ से अकाउंट नंबर कॉपी कर लेना है दोबारा और यहाँ पर पेस्ट कर देना है।
पेस्ट और प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देना है। सौ रुपये हम डालने की ट्राई करते हैं, चलो पाँच सौ ही डाल ले रहे हैं, पाँच सौ रुपये और पे, ठीक है। अब हो सकता है यहाँ पर स्क्रीन ब्लैक हो गई हो क्योंकि मैं यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डालने वाला हूँ। तो यूपीआई पिन डालने के बाद ये लोडिंग हो रही है, लोडिंग हो रही है, लोडिंग हो रही है, लोडिंग हो रही है और ट्रांजैक्शन फेल्ड लिख के आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेडिट हो गया क्योंकि दोबारा पैसे कटे वापस मेरे अकाउंट में वापस डाल दिए गए, क्योंकि आप यहाँ देख सकते हैं लिख के आ गया है your payment failed as NTPL Equitas small finance bank is blocked और frozen, please ask NTPL to contact Equitas financial bank और शेयर अनदर बैंक डिटेल। तो इस बैंक अकाउंट डिटेल में हम ट्रांजैक्शन नहीं कर पा रहे। इसका सीधा सीधा सा मतलब निकल के आता है कि हम पेटीएम के थ्रू CoinDCX के अंदर डिपॉजिट्स नहीं कर सकते। इन लोगों ने यहाँ पर बिल्कुल सही लिख रखा है, ये आप देख सकते हैं UPI apps are not supported for this payment app. तो यहाँ पर इन लोगों ने बिल्कुल सही सही लिख रखा है। अगर आपको ऐसा लग रहा था कि पेटीएम से डिपॉजिट कर सकते हैं या नहीं कर सकते, तो आपको जवाब यहाँ पर मिल चुका है कि हम डिपॉजिट नहीं कर सकते पेटीएम से CoinDCX के अंदर। तो अगर आपका बैंक, जो paytm bank होती है, paytm bank ही आपके अंदर लिंक हो रखी है CoinDCX के अंदर, तो उसका इलाज यहां पर यही है कि आपको उस बैंक को हटाना पड़ेगा और कोई दूसरा जो आपका बैंक अकाउंट हो उसे लिंक करना पड़ेगा, क्योंकि आप पेटीएम से CoinDCX के अंदर डिपॉजिट नहीं कर सकते। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको प्रोसेस दिखाया, कोई टेक नहीं है, कुछ नहीं है, वन टेक है, सिंगल शॉट है, कोई इसमें कटा पिटा छुपाना कुछ नहीं है। ट्रांजैक्शन फेल्ड लिख के आ जाता है, आपके पैसे बैंक अकाउंट से कटते हैं, वापस आपके बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर दिए जाते हैं। तो यहां पर पेटीएम से डिपॉजिट नहीं हो सकते, मैंने आपको दिखा दिया विद प्रूफ। तो इतना ही था आज की इस वीडियो में। आशा करता हूं आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जानने जरूर मिला। अगर मिला तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।